Hi friends, welcome back to ministitch. Friends, आज मैं आपको पुरानी कुर्ती का रीयूज़ करना बताऊंगी। यहाँ पे मैंने कुर्ती के नीचे वाले हिस्से से थर्टीन इंच लेंथ पे मार्किंग किया है और उसके ऊपर से इसको कट कर लिया है। ये फ्रंट और बैक दोनों का पीस है। यहाँ पे नाइन इंच से इसको स्ट्रेट कर लेंगे और उसके बाद थ्री इंच का राउंड देंगे इसमें। तो ये कट हो जाने के बाद जो इसके चारों तरफ का है, सॉरी इसके तीन साइड में एक स्ट्रिप अटैच अटैच होगी, उसकी विड्थ फोर इंच रखेंगे और उसके लिए भी हम इसके अंदर से स्ट्रिप कट कर लेंगे। तो उसके बाद एक लाइनिंग का कपड़ा लेंगे और जो हमने बड़े पीस कट किए थे उनके नीचे लगा करके सिलाई लगा लेंगे। बीच में इसके बॉक्स सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक जिप रेडी किया है, वो पॉकेट रेडी किया है। तो पॉकेट रेडी करने के बाद में इसके दूसरी साइड से हम जिप को इस कपड़े के ऊपर सेंटर में अटैच करेंगे और उसके बाद इसके बचे हुए हिस्सों पे सिलाई लगा देंगे। ये यहाँ से इसमें सिलाई लगाएंगे। फ्रेंड्स, आज तबीयत थोड़ा सा डाउन है, अगर आपको वॉइस में कुछ कमी लगे तो थोड़ा सा इग्नोर कर दीजिएगा। ये जिप रेडी हो गया। उसके बाद ऊपर वाला स्ट्रिप हमने लिया thirteen by four inch, four width thirteen इसका लेंथ है। सेंटर से कट कर लेंगे। उसके बाद हम इस पर जिप अटैच करेंगे। और फ्रेंड्स, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। उसके बाद में जिप अटैच हो जाने के बाद हम सेंटर पे मार्किंग कर रहे हैं और जो हमने सेंटर में मार्किंग किया है उसके दोनों साइड में थ्री इंच का गैप रखते हुए मार्किंग कर लेंगे। दूसरी साइड में भी ऐसे। इसके बाद हमने इसके लिए डोरी बनाई है और जो हमने थ्री इंच पे मार्किंग किया था उसके ऊपर डोरी रखेंगे और उसके बाद में इसको जिप वाले पीस से अटैच करना शुरू कर देंगे। यहाँ पे दोनों साइड में एक एक इसमें प्लेट्स लगाएंगे। प्लेट्स यहाँ पे थोड़ा बड़ा डाला, अगर आप ज़्यादा चाहें तो दोनों साइड में ज़्यादा डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें टॉप स्टिच लगा देंगे। फिर दूसरी साइड में भी हम स्ट्रिप को रख करके दूसरे वाले पीस को ऊपर रखेंगे और सेंटर में वही दो यहाँ पे प्लेट्स लगाएंगे और सिलाई लगा देंगे। या इसके ऊपर से भी सिलाई लगा देंगे। फिर से पहले नीचे में दो दो सिलाइयाँ लगा लें, उसके बाद ऊपर से सिलाई लगाएंगे और इसके बाद एक्स्ट्रा बची हुई स्ट्रिप को कट, इसको कट कर देंगे जिप को। अब जो फोर इंच विड्थ का स्ट्रिप था उसको अटैच करना स्टार्ट करेंगे। फ्रेंड्स, कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। आपके कमेंट से हमको मोटिवेशन मिलता है और कुछ नया नया शेयरिंग का।
मौका मिलता है। तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट करके भी आपको ये रीयूज़ कैसा लगा। और हम अनेकों प्रकार से जैसे कुर्ती हैं उनको फेंकने की बजाय अलग अलग प्रकार से रीयूज़ कर सकते हैं इनका। और इसके बाद एक तरफ से अटैच करने के बाद हम दूसरी साइड वाले पीस से भी इसको अटैच कर देंगे। ये सेंटर का रेडी हो जाएगा स्ट्रिप अटैच होकर के। फ्रेंड्स, इसमें से मैंने बैग बनाया है, ये छोटा बैग है। अगर इसमें आप थोड़ा कम सामान अगर आपको लेके जाना है तो इसको ले जा कहीं भी जा सकते हैं। अब जो ये सिलाई है इसके ऊपर से हम एक स्ट्रिप लगाएंगे, दोनों साइड में मोड़ करके सिलाई को कवर कर देंगे। तो दोस्तों, ये हमारा बैग बन करके रेडी हो गया है। तो इस प्रकार का हमारा बैग बना है। ये छोटा बैग है, आप इसको मार्केट में या कहीं बाहर जा रहे हैं तो उसके लिए भी लेकर के जा सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। और दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा।